नमस्कार शिक्षक साथियों, जो भी बच्चे CTET में फेल हैं या जिनका भी क्वालीफाइंग मार्क्स में पाँच नंबर दस नंबर कम है, इस पूरे वीडियो को देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने आगे के प्रोग्राम के लिए काफ़ी सक्सेस हो पाएंगे। तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि कल से हमने ट्विटर पे एक कैंपेन शुरू किया है जिसमें पटना चलो आंदोलन है। इस कैंपेन की सफलता हमें कल से ही मिलना शुरू हो गई। कल कुछ बच्चों ने अपना अपना ग्रुप बनाकर पटना आयोग के ऑफिस में उन्होंने अपना आवेदन दिया है। आप देख सकते हैं उन्होंने अपर मुख्य सचिव को पत्र लिखा है। पत्र में सीधी सीधी मांग है कि STET और बीटेट का जो है वो मार्क्स है वो सेम हो, यानी CTET का और STET का जो क्वालीफाइंग मार्क्स है वो जनरल के लिए पचहत्तर, ओबीसी के लिए अड़सठ और एससी एसटी के लिए साठ के करीब में होना चाहिए। और जैसे कि आप देख सकते हैं पहले ग्रुप के बच्चे हैं जो जहानाबाद, रोहतास, वैशाली, नालंदा और पटना से गए हैं। इसके बाद जो अगला बैच गया है आप देख सकते हैं इन्होंने भी आवेदन दिया है STET के जैसा ही CTET का क्वालीफाइंग मार्क्स कम करने के संबंध में, और ये भी बच्चे यहाँ से गए हुए हैं और आज भी बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जाने वाले हैं। अब आयोग से इन्हें क्या जवाब मिला है, क्या ये वहाँ मिल पाए हैं, पहले आप लोग ये समझ लें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पूरे वीडियो को देखेंगे, एक मिनट कम से कम आप लोग इस वीडियो में और बने रहेंगे। वहाँ पे उन्हें जवाब मिला। पहले तो उन्हें अधिकारियों से मिलने का प्रवेश नहीं दिया गया क्योंकि BPSC ऑफिस में अभी इंटरव्यू का सिलसिला जो है वो चल रहा है, विभिन्न एग्जामों को लेकर रणनीतियाँ बन रही है। वहाँ पे उन्होंने कुछ लोगों से बात करने का प्रयास किया तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप सभी एक काम कीजिए कि BPSC की जो ऑफिशियल Mail ID है, जैसे कि आप देख सकते हैं BPSC Patna Bihar at the rate N I C dot in, ये Mail ID का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। इस Mail ID पे आप लोग अपना आवेदन जो है वो डालें। तो आवेदन कैसे डालना है ये पूरा मैंने आवेदन यहाँ पे बना दिया है, इसका भी लिंक आपको जो है वो नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। इसको पहले आप लोग क्या करेंगे, इसको आप लोग कर लेंगे कॉपी, ठीक है, इसको आप लोग कर लेंगे। आप इस व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ जाइएगा, व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। इसको आप लोग कॉपी कर लेंगे, फिर Mail ID पे केवल क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आप लोग अपने मेल में चले जाइएगा। आप लोग अपने Mail ID में चले जाएंगे। यहाँ पे जाके आप सभी किसी भी Mail ID से अपना ओपन करेंगे इसे। यहाँ से जाइए, किसी भी Mail ID से आप इसे ओपन करिए और यहाँ पे जाके आप लोग इसको पेस्ट कर दीजिए। जितना भी हमने लेटर लिखा था, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल का टोटल पेस्ट हो गया। उसके बाद आप सभी विषय को है यहाँ से सेलेक्ट कीजिए और इसको यहाँ से हाईलाइट कर लीजिए, यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। इसको कॉपी करके हम लोग यहाँ विषय के सेक्शन में जाके यहाँ पे विषय के सेक्शन में इसको हम लोग पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ से आपको इसे सेंड कर देना है, ठीक है। आपका मेल जो है वो सेंड हो चुका है। अब आपका मेल BPSC के ऑफिस में चला गया है। मेल में गया क्या है कि STET के जैसा ही CTET के क्वालीफाइंग मार्क्स हो। इसमें पूरी की पूरी विस्तृत बातें हैं कि जैसे STET में क्वालीफाइंग मार्क्स है उसी तरीके से CTET में हो। इसके लिए हमने बिहार सरकार से जो है वो ये बात कही है और इसके लिए हम सभी उनका सदा आभारी रहेंगे। आपका आज्ञाकारी छात्र BPSC अभ्यर्थी। इसमें आप सभी चाहें तो एक पॉइंट और मेंशन कर सकते हैं कि जो CTET AUGUST के स्टूडेंट थे अपीयरिंग वाले, एक ही महीने में तीन एग्ज़ाम उन्होंने दिया है। एक तो डीएलएड वाला दिया है, दूसरा उन्होंने CTET का दिया है, तीसरा BPSC का दिया है। तो इसको भी लेके आप लोग एक पॉइंट जो है वो ऐड कर सकते हैं। आज भी बहुत सारे बच्चे जाएंगे आयोग, आप लोग जाइए, अपना अपना आवेदन दीजिए और मेल आईडी पे जितनी संख्या में हो सके मेल आईडी पे आप लोग उतना मेल कीजिए। अपने मेल से तो कीजिए ही कीजिए, साथ ही साथ अपने भाइयों के मेल से, आस पड़ोसियों के मेल से करिए। कम से कम हम लोगों का टारगेट है कि दस हज़ार से ज़्यादा मेल हम लोग भेजें BPSC के इस मेल आईडी पे, या जो भी आपको मेल आईडी मिले किसी मंत्री का, नेता का, सबके मेल आईडी पे आप लोग भेजिए, ऑफिशियल मेल आईडी पे, ताकि उन सभी से संपर्क हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा आवेदन जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मेल होगा इस चीज़ को लेके, तो इस पर तुरंत एक्शन लिया जा सकता है। तो यही एक सफलता का रास्ता जो है वो दिख रहा है घर बैठे बैठे। अगर घर बैठे आपको योगदान करना है तो दिन भर में कोशिश कीजिए कि 10 से 20 मेल आप अपने आईडी से करें और दूसरों से भी करवाएं। ये वीडियो दूसरों तक ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी देखें कि मेल कैसे करते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।